सभी को नमस्कार, build it home channel पर मैं एस के मीन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आप देख रहे हैं प्लान नंबर 108। सबसे पहले तो आप ये बताएँ कि आपको ये चारों साइड का सेटअप है, ये कैसा लग रहा है। अगर अच्छा लग रहा है, एंट्री आपको अच्छी लगी तो बिना सोचे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर इस तरह के बहुत सारे वीडियो आपको आगे भी देखने को मिलते रहेंगे, जो कि आप जब भी अपना घर बनाएंगे उस टाइम पे आपको ये हेल्पफुल साबित होने वाला है हमारा चैनल, ये मैं गारंटी देता हूँ। बाकी आज का जो प्लान है पूरा हमारे एक farmhouse का है, जो कि देखने में ही आपको काफ़ी सुकून देगा। आपका हर एक का सपना होता है कि हमारे पास में farmhouse हो, तो एक कम बजट में कैसे उसको बनाया जा सकता है, गांव में हो चाहे सिटी से दूर हो या सिटी में हो, कहीं पे भी, तो वो सारा कुछ आइडिया आपको यहाँ पे मिलेगा। बाकी छोटा प्लॉट है तो उसके हिसाब से भी आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सारी डिटेल आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये हमारा एंट्री गेट है, तो सामने देख रहे हैं पार्किंग के लिए खुला स्पेस आपको मिलता है। और यहाँ पे प्लांटेशन को हमने काफ़ी कुछ ध्यान में रखा है। और ये पाथवे है, ये वाला रनिंग ट्रैक आप इसको बोल सकते हैं, जो कि पूरे farmhouse में चारों साइड है। आपकी सेहत भी ज़रूरी है, तो आप इस पर रोज़ सुबह उठ के चार पाँच चक्कर लगाएं, आपकी सेहत वैसे ही दुरुस्त रहेगी। बाकी का प्लांटेशन आप अपने हिसाब से इसमें कर सकते हैं। सामने आप देख रहे हैं वुडन का एक हट टाइप में, तो ये gazebo हमने यहाँ पे दिया है, जो कि एज ए पार्टी के हिसाब से भी आपको काम में देगा। आप वैसे देखिए इसको, इसके सामने प्रॉपर गार्डन है और इसको आप एज ए स्टेज काम में ले सकते हैं। ये बहुत अच्छा लुक होगा जब भी आपका कोई फंक्शन हो, शादी पार्टी वगैरह, तो बाहर का जो पार्टी के लिए आपका जो सेटअप बनेगा वो बिल्कुल देखने लायक होगा। बाकी नॉर्मल में भी आप सेटअप देख सकते हैं, डेली रूटीन के हिसाब से भी आप देख रहे हैं तो बहुत ही शानदार है। इसमें आप हल्का फुल्का गेमिंग के लिए सेटअप कर सकते हैं, सिट आउट बना सकते हैं, तो प्रॉपर स्पेस आप इसको यूज कर सकते हैं। बाकी गार्डन है, लॉन एरिया काफ़ी बड़ा है आपका, फुल साइज का है। और ये प्लॉट सौ बाई सौ का है। अगर मैं प्लॉट साइज की इसकी बात करूँ तो एरिया सौ बाई सौ फीट का है। बाकी के बाहर का पूरा व्यू आपको मैं और आगे से दिखा देता हूँ। ये जो पाथ है इस पर आराम से आपकी पाँच छः गाड़ियाँ आराम से पार्क कर सकते हो आप। यहाँ पे मैंने एक गाड़ी खड़ी करके भी दिखाई है, बाइक पार्किंग भी दिखाया है आपको। तो इस तरीके से यहाँ पे आप पार्किंग की कोई समस्या नहीं है, ओपन पार्किंग है। बाकी आपकी खुद की गाड़ी की बात करें तो उसके लिए हमने प्रॉपर पोर्च दिया है इसमें। यहाँ पे आप अपनी गाड़ी को बड़े प्यार से यहाँ पे पार्क कर सकते हैं। ग्यारह बाई अठारह फीट की पार्किंग है पूरी, तो यहाँ पे कोई भी बड़ी से बड़ी गाड़ी हो आराम से यहाँ पे पार्क हो जाएगी। अब चलते हैं घर के अंदर हम, तो ये हमारा ड्राइंग हॉल का एरिया है। और साइज़ की बात करें तो दस बाई बारह फीट का है, काफ़ी बड़ा है। यहाँ पे टीवी का प्लेसमेंट हो या फिर सोफे वगैरह यहाँ पे आराम से लगा सकते हैं। यहाँ पे इस तरह का सेटअप आप पूरा यहाँ पे कर पाएंगे। बाकी वेंटिलेशन पूरे घर में आप देख रहे हैं, विंडो ही विंडो दिख रही है आपको, तो वेंटिलेशन कोई समस्या ही नहीं है इसमें। थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे यहाँ पे तो ये आपका डाइनिंग प्लस लिविंग हॉल आ जाता है। दस बाई बारह फीट की साइज़ के साथ में आपको ये भी मिलता है।
बाकी छः लोगों के लिए डाइनिंग टेबल आप आराम से लगा सकते हैं। ये आपका कॉमन बाथरूम हो जाएगा। वेंटिलेशन आपने देख लिया है बैक साइड में और प्रॉपर इसका साइज़ वगैरह काफ़ी कुछ अच्छा है, तो यहाँ पे आराम से वैनिटी, शावर, टॉयलेट सीट सबके लिए प्रॉपर स्पेस यहाँ पे आपको मिलता है। तो स्पेस की पूरे हाउस में कहीं पे कोई दिक्कत नहीं है। और ये आपका किचन का एरिया आपको मिलता है, डबल विंडो मिलता है आपको वेंटिलेशन के लिए। साइज़ की बात करें तो 11 बाई 8 फीट का है, काफ़ी बड़ा है। सामने ऊपर वार्डरोब भी आपको मिलते हैं। कोने में यहाँ पे आप अपना सिंक का एरिया है वो बना सकते हैं। यहाँ पे फ्रिज वगैरह का प्लेसमेंट आप कर सकते हैं। तो किचन का एरिया काफ़ी बड़ा है और यहाँ से बाहर निकलते हैं हम। और अगर फार्म हाउस की बात करें और बाहर का एरिया ना हो फार्म हाउस में तो फिर कई बात का फार्म हाउस, तो इसमें फार्म हाउस भी दिया है, ये ये सॉरी बाहर एरिया भी दिया है। ये आपका बाहर एरिया रहेगा आठ बाई सात फीट का। वेंटिलेशन के लिए आप इसमें विंडो देख सकते हैं, सीटिंग अरेंजमेंट दिया है इसमें तीन लोगों के लिए। और यहाँ पे आप अपनी जो भी महंगी महंगी वाइन है सारी सजा के यहाँ पे रख सकते हैं और उनका यूज कर सकते हैं। अब बेडरूम की बात करते हैं, इसमें हमने दो बेडरूम दिए हैं, तो ये आपका फर्स्ट बेडरूम हो जाएगा। और इसमें बेड के दोनों साइड में विंडो मिलता है आपको, तीन विंडो है इसमें। तो जो स्विमिंग पूल का व्यू है वो इससे दिखेगा डायरेक्ट, तो बाहर का व्यू है वो काफ़ी अच्छा से इस रूम से दिखने वाला है खासकर। बाकी इस साइड में आपको वार्डरोब मिलती है, ड्रेसिंग के लिए स्पेस मिलता है। बाकी बेड के जस्ट सामने आपको टीवी का एंड एसी का प्लेसमेंट मिलता है। तो यहाँ पे हर तरीके से ये रूम परफेक्ट है। बाकी कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो वो भी शानदार है। और बेड के साथ में सोफे वगैरह आप आराम से दोनों रूम में लगा सकते हैं, तो स्पेस की यहाँ पे भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब चलते हैं हम सेकंड बेडरूम में। तो ये हमारा सेकंड बेडरूम हो जाएगा। एज ए मास्टर बेडरूम आप इसको मान सकते हैं, बारह बाई तेरह फीट का है, काफ़ी बड़ा रूम है। और इसमें टेक्सचर पेंट का इसमें यूज़ किया है ब्राइट कलर का, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा है। डायरेक्ट सनलाइट वगैरह यहाँ पे आपको प्रॉपर रूम में आएगी। बाकी बेड के साथ में सोफे आराम से लगा सकते हैं। टीवी है इसी के लिए प्रॉपर प्लेसमेंट मिलता है। ड्रेसिंग एरिया भी आपको इसमें मिलता है, जो कि साढ़े पाँच बाई साढ़े पाँच फीट का है। तो यहाँ पे आपकी वार्डरोब वगैरह सारा कुछ सेटअप आप यहाँ पे बना सकते हैं, जिससे कि आपका जो बेडरूम है वो क्लियर स्पेस के साथ में आपको मिल सके। यह इसका अटैच लाइट बाथ हो जाएगा। अच्छे वेंटिलेशन के साथ में आपको मिलता है छः बाय दस फीट की साइज़ में। तो यहाँ पे भी आपको बाथ टब मिलता है। हालांकि इसमें प्रॉपर स्विमिंग पूल आपको मिलता है, लेकिन फिर भी आपको जो लग्जरी की बात करें तो इसमें प्रॉपर एक बाथ टब आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी पूरे बाथरूम के एरिया की बात करें तो काफ़ी बड़ा है। टाइल वगैरह इसका हमने लाइट रखा है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। आप इसको अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इसमें जो कलर वगैरह के चेंज हैं या वॉल पेंट वगैरह है, ये सारा कुछ अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। डोर विंडो को भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। तो ये सारा मॉडिफिकेशन आप अपने हिसाब से कर पाएंगे। अब निकलते हैं घर के बाहर, क्योंकि इसमें टू बी एच के का सेटअप हमने दिया था इसमें, क्योंकि क्लाइंट की रिक्वायरमेंट इतनी ही इसमें हमें दी गई थी। अब बाहर की बात करें तो आपको एक सिट आउट एरिया मिलता है यहाँ पे, ताकि यहाँ पे बैठ के आप आराम से पूल में पूल का भी आनंद ले सकें, पूरा व्यू यहाँ से अच्छे से एंजॉय कर सकें। बाकी ये पूल का एरिया है, काफ़ी बड़ा है और ओवल शेप में आपको ये मिलता है, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी और इसकी डेप्थ वगैरह है वो नॉर्मली हमने छः फीट रखी है, बाकी आप अपने हिसाब से इसको और बढ़ा सकते हैं। और मैं इसका स्काई व्यू आपको दिखा देता हूँ, जो कि आप देख रहे हैं कि पूल के दोनों साइड में आपको यहाँ पे डेक एरिया भी मिलता है काफ़ी बड़ा, प्लांटेशन आप कर सकते हैं यहाँ पे अच्छा खासा। बाकी आपको बैक साइड में भी एक प्रॉपर गार्डन यहाँ पे मिलता है। फ्रंट का आप पार्टी वगैरह के हिसाब से काम में ले सकते हैं और ये बैक साइड का आप गेमिंग के हिसाब से काम में ले सकते हैं। यहाँ पे आप सामने देख रहे हैं, यहाँ पे बारबेक्यू का भी एरिया दिया है हमने, तो जो ओपन ईटिंग का सिस्टम है वो भी आप यहाँ पे प्रॉपर कर सकते हैं। ये स्टेयर है जो आपकी आपको टेरेस पे लेके जाएगी, खुले में दी हुई है हमने, घर के अंदर से स्टेयर आपको इसमें नहीं दी है क्योंकि ये farmhouse का कॉन्सेप्ट है। और ये पाथवे वाला सिस्टम है जो आप देख देख रहे हैं, दोनों साइड में हे, हेज लग जाएगा इसके, तो एक अच्छा व्यू आपको यहाँ से मिलेगा। बाकी साइड में आप जो वाइट कलर की रेलिंग देख रहे हैं, ये इस घर का शानदार पार्ट है, मैं अंदर से दिखा देता हूँ। तो ये वेजिटेबल फार्म एरिया है, यहाँ पर आप अपनी सब्जियाँ उगा सकते हैं या कुछ फल फ्रूट के पेड़ वगैरह लगा सकते हैं। तो सारा कुछ सेटअप है आपको ऑर्गेनिक, यहाँ पे सब कुछ सेटअप आप यहाँ पे कर सकते हैं। आपको मार्केट से सब्जियाँ लेने की ज़रूरत नहीं है, सारा कुछ ताज़ा बिल्कुल यहाँ पे आप उगा सकते हैं। अब चल रहे हैं टेरेस पे हम, तो टेरेस आप देख रहे हैं पूरी तरह नीट एंड क्लीन है और जो बाहर का मौसम है वो आप देख सकते हैं, वीडियो में भी अच्छा लग रहा है, लेकिन जो ओरिजिनलिटी में वहाँ पे आपकी साइड पे दिखेगा वो I am sure इससे बहुत बेटर दिखेगा। बाकी सिट आउट एरिया दिया है हमने टेरेस पे, पानी का टैंक है वो आप यहाँ पे रख सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। अगर आपको एक की ज़रूरत हो तो एक रख लें, ज़्यादा रखना है तो आप ज़्यादा भी रख सकते हैं। ये पूरा इसका स्काई व्यू है। तो ये पूरा प्रोजेक्ट आपको कैसा लगा है ये ज़रूर कमेंट करके बताएं हमें। एंड वीडियो पूरा देखा है उसके लिए thank you so much. और इस वीडियो को अपने यार दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आप वीडियो को देखते तो हैं, शेयर कम करते हैं, तो पूरा प्रॉपर इसको शेयर कीजिए। व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टा सभी जगह पे शेयर कीजिए धमाकेदार। और अगला वीडियो भी जल्द आएगा आप लोगों के लिए। बाकी आज का वीडियो देखने के लिए thank you so much. नमस्कार, जय हिंद।